देखिए ट्वेल्व में ए है वो क्या है, A equal to nine ten eleven twelve thirteen तक के नंबर्स दिए हुए हैं। लेट एफ है जो कि एक क्या है, एक किस में दिया हुआ है, एक ए सेट से नेचुरल नंबर सेट में दिया हुआ है। तो डिफाइन है by F N the, F N क्या है यहाँ से देखना, F N the highest prime factor of N, जो एफ एन है वो हाईएस्ट प्राइम फैक्टर है ऑफ एन का, finding the range of F, यानी एफ की आपको रेंज फाइंड आउट करनी। पहले तो सब कुछ समझ में आ गया भाई, पहले जो गिवन है वो यहाँ से यहाँ पे ये आ गया कि हाँ भाई ए सेट भी दिया हुआ है, यहाँ पे फंक्शन है जो कि ए टू एन भी डिफाइन है। फिर F of N equal to highest prime factor of N, ये समझ में नहीं आया सर ये क्या है, है ना। तो थोड़ा आपको फंक्शन को पढ़ना आना चाहिए कि फंक्शन में क्या दिया हुआ है, ठीक है ना। ये देखो इसमें देखो बहुत सी, यानी कि आप ये लाइन नहीं समझ पाओगे कि इसका मतलब क्या है, समझ में आई बात ये, तो यही समझ नहीं आपको। तो देखो भाई क्या है सॉल्यूशन में, देखो गिवन है आपको क्या भाई ए, आपको ए गिवन है तो यहाँ पे लिखोगे नाइन टेन इलेवन ट्वेल्व थर्टीन, ये आपका ए सेट है, ठीक है। इसके बाद में आपको एक फंक्शन भी डिफाइन है भाई, क्या है फंक्शन, ए टू एन है, जहाँ पे देखो एक है कि एफ ऑफ एन किसके इक्वल है, देखिएगा कि एफ ऑफ एन है वो क्या है कि the highest prime factor N, यानी कि हाईएस्ट प्राइम फैक्टर होगा वो किसका होगा, एन का होगा। अब सर ये एन क्या है, ये एन ये है भाई, यहाँ वाला एन है। अब ये एन क्या है, ये एन आपके डोमेन का एलिमेंट है, यानी कि देखो ये अंदर वाला बैठा हुआ जो एन है वो किस में बिलोंग करेगा, ये ए में बिलोंग करता है, समझ में आई। क्योंकि जब हम फंक्शन को पढ़ते हैं तो कैसे रीड आउट करते हैं कि F of A equal to B, जो ये ए होता है वो किस में आता है, डोमेन में आता है, ध्यान में रखना। तो यहाँ का जो एन है वो किस में बिलोंग कर रहा है, ए, ए में बिलोंग कर रहा है। आगे बात समझ में, जैसे कि अब मैं क्या लूंगा यहाँ पे एन की, देखो एन इक्वल टू क्या लूंगा, according to question N equal to nine लूंगा। तो अब इसके क्या करूंगा, प्राइम फैक्टर्स करूंगा, किसके, एन के करने मेरे को। एन क्या है यहाँ पे नाइन, तो नाइन को प्राइम फैक्टर्स में थ्री क्रॉस थ्री लिख सकता हूँ, लिख सकता हूँ ना। तो यहाँ से अब देखो एक कौन सी आई आपके यहाँ पे, यहाँ पे आया आपका टेन, टेन को क्या लिख सकता हूँ, टेन को इंटू फाइव इंटू टू लिख सकता हूँ, यही तो इसके प्राइम फैक्टर्स हैं भाई। क्या बोला कि जो अंदर जो एन है वही तो है, ये एन बैठा हुआ है, और बोला क्या एन के क्या करो आप प्राइम फैक्टर्स करो। एन कहाँ से बिलोंग कर रहा है, वो आपके ए सेट में से बिलोंग कर रहा है जो कि डोमेन का एलिमेंट है, ठीक है। अभी अब इसी के अंदर देखो क्या है आपका, क्या है इलेवन है, इलेवन तो खुद ही एक प्राइम नंबर है, तो इसका क्या ही फैक्टर करोगे, इलेवन का इलेवन ही रहेगा। और इसी में देखिएगा कि कौन सा आपका ट्वेल्व, ट्वेल्व में क्या आएगा, ट्वेल्व को लिखोगे आप क्या प्राइम में कैसे लिखोगे भाई, two into two into three यहाँ से। और ये इसको कैसे लिखोगे भाई, थर्टीन को कैसे लिखोगे, तो थर्टीन के लिए देखो आपके लिए क्या आएगा, यहाँ पे थर्टीन है, थर्टीन को थर्टीन ही लिखेंगे बस ये। तो यहाँ से देखो एफ एन है वो क्या होगा, किसके ऊपर मैप होगा, इसके हाईएस्ट प्राइम फैक्टर। तो इसमें यहाँ पे इसका कितना प्राइम फैक्टर है, three, three is highest prime factor, ठीक है ये। अब इसी में देखो इसका कितना है, यहाँ पे फाइव है सेम टू सेम, और यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे तो इलेवन है ही है, वैसे का वैसा ही है इलेवन यहाँ से। और यहाँ पे देखो ये कि ट्वेल्व, ट्वेल्व में देखो भाई, ट्वेल्व में कौन है भाई, थ्री है highest common factor of prime, prime factor. इसी में देखो ये थर्टीन में कौन सा है भाई, थर्टीन में खुद थर्टीन है, ये आया। अब इसका रेंज, अब रेंज कैसे देखोगे भाई, यहाँ पे देखो अकॉर्डिंग टू, पहले में थोड़ा डायग्राम तो बनाना ही पड़ेगा हमें, क्योंकि डायग्राम के बिना आपको कहानियाँ समझ में नहीं आती है। ये और ये, ठीक है। अब यहाँ पे आपको फंक्शन डिफाइन था भाई, ए डोमेन है और अंदर देखो इधर कितना नेचुरल नंबर है आपका one two three four five six seven eight, ठीक है। और कितने तक, थर्टीन तक जाना गया, नाइन टेन, और ये थोड़ा बड़ा करना पड़ेगा अपने को। ये आपका नेचुरल नंबर का सेट है जिसमें वन है, टू है, थ्री है, four five six seven eight nine eleven twelve thirteen तक ही, और आगे तक भी नेचुरल नंबर है, ठीक है। अब देखो इधर कौन से ए सेट के अंदर एलिमेंट आप इधर बना लो, नाइन इलेवन ट्वेल्व थर्टीन भाई, ठीक है। अब फंक्शन में रखते जाएंगे, मैप कराते जाएंगे भाई। देखो भाई क्या है कि यहाँ पे जब भी आपने नाइन रखा तो उसका हाईएस्ट कॉमन फैक्टर कौन था, थ्री, ये आया थ्री। फिर आपने टेन रखा तो इसका हाईएस्ट कॉमन फैक्टर फाइव, इलेवन रखा तो इलेवन का इलेवन आया, ट्वेल्व का कितना आया, ट्वेल्व का आपका आया होगा थ्री, तो ये थ्री आ गया, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। फिर यहाँ पे थर्टीन का क्या आया, ये, ये थर्टीन का थर्टीन। देखो हर एक एलिमेंट एक ही टाइम पे आपकी एक ही इमेज रख रहा है, ठीक है ना। देखो नाइन का कितना है, थ्री इमेज है, बट ट्वेल्व का भी वही है, कोई दिक्कत नहीं है। हमने ये बोला है कि एक एलिमेंट हमेशा एक ही पॉइंट के साथ जुड़ेगा, वो भी बी के, यानी कि वाई, यानी कि जो भी अपने को डोमेन के साथ। तो यहाँ से देखोगे तो देखो इसकी रेंज में कितने एलिमेंट आए, अपने को रेंज पूछ रहा है। अब देख जैसे आप रेंज बता दोगे इसमें देखती ठीक है। और पहली बात तो ये भी देख लो कि भाई ये फंक्शन तो है क्या, फंक्शन है क्योंकि हर एक एलिमेंट आया जिसको यहाँ पे फंक्शन में बुलाया गया, वो हर एक को प्लेट मिली, अच्छे से खाना खाया। यहाँ पे दो भाई कौन थे, जुड़वा आ गए, यानी कि वो दोनों सगे भाई आ गए, तो वो एक ही प्लेट में खाने लग गए। ये भी फंक्शन है भाई, अच्छा फंक्शन है, सभी बुलाए, सभी को खाना खिलाया, सबको विदा किया, ठीक है। तो ये फंक्शन कैसा हुआ, अच्छा हुआ। तो ये इसका मतलब ये फंक्शन भी है, बट इसमें देखो हमें पूछा क्या, रेंज सेट पूछी है, तो रेंज सेट आप बता दो भाई यहाँ पे कितने कितने भाई किसको किसको तीर मारा है, ठीक है। थ्री को तीर मारा गया है, थ्री को तीर मारा है भाई, थ्री को तीर है, फाइव को तीर है, और किसको, इलेवन को है, थर्टीन को है। ये आपका रेंज सेट आया, ये आपका क्या आंसर है।